अब बात CBSE पेपर लीक केस में, क्या सीबीएसई ने पेपर लीक केस में झूठ बोला है? ये एक बड़ा सवाल है। आपको बता दें कि इस पूरे केस में पुलिस ने एक शख्स को जो गिरफ्तार किया है, उनमें से एक शख्स एबीवीपी से है, तो वहीं जिन नाबालिग छात्रों को हिरासत में लिया है उनसे भी लगातार पूछताछ की जा रही है। CBSE पेपर लीक केस में कल झारखंड के चतरा से तीन लोगों को गिरफ्तार किया गया। इस गिरफ्तारी से सीबीएसई पर सवाल उठ रहे हैं कि क्या सीबीएसई ने झूठ बोला। ऐसा हम इसलिए बोल रहे हैं क्योंकि आपको याद होगा कि सीबीएसई के मुताबिक पेपर लीक दिल्ली से हुआ है, लेकिन अब गिरफ्तारी झारखंड में हुई है, जिसने सीबीएसई पर सवाल उठा दिए हैं। आपको बता दें कि चतरा में गिरफ्तार तीन लोगों में से एक एबीवीपी का पूर्व नेता भी है, साथ ही छह नाबालिगों से भी पूछताछ हो रही है। सीबीएसई पर यह बड़ा सवाल है क्योंकि सीबीएसई ने यह कहा था कि जो पेपर लीक हुए हैं वो दिल्ली और आसपास के इलाकों से हुई है, तो अब जो गिरफ्तारी हुई है वो बाहर से क्यों, दिल्ली के बाहर से क्यों, चतरा यानी कि झारखंड के चतरा से ये गिरफ्तारी क्यों हुई है? आपको बता दें कि जिस तरह से ये गिरफ्तारी बाहर से हुई है, ये पुलिस पर भी सवाल उठा रहा है और सीबीएसई पर भी सवाल उठ रहे हैं कि अगर बाहर से गिरफ्तारी हुई है तो फिर दिल्ली और आसपास के इलाकों पर पुलिस ने ये क्यों कहा था कि दिल्ली और आसपास के इलाकों से पेपर लीक हुआ है, बाहर जो छात्र हैं उनको घबराने की ज़रूरत नहीं है। आपको ये भी बता दें कि पुलिस ने जिन तीन लोगों को गिरफ्तार किया है उनमें से एक एबीवीपी का पूर्व नेता है, साथ ही जो छह नाबालिग हैं उनसे भी लगातार पूछताछ की जा रही है, उनको हिरासत में लेकर पूछताछ की जा रही है। ABP News ये बड़ा सवाल पूछ रहा है कि क्या सीबीएसई ने झूठ बोला है पेपर लीक मामले में। तो ABP News ये सवाल लगातार पूछ रहा है कि क्या सीबीएसई और सरकार ने पेपर लीक पर झूठ बोला है। हमारे साथ संवाददाता रविकांत मौजूद हैं, फोन लाइन पर मौजूद हैं, उनसे जानेंगे कि क्या सीबीएसई ने इस पूरे पेपर लीक केस में झूठ बोला है, क्योंकि ये रविकांत जो गिरफ्तारी हुई है वो झारखंड के चतरा से हुई है।
देखिए, निश्चित रूप से इस मामले में सीबीएसई बुरी तरह फंसती हुई नजर आ रही है, क्योंकि पूरे तथ्य सीबीएसई नहीं रख रही है। एक के बाद एक वो टाइम बारो कर रही है। उसने पहले इंटरमीडिएट की एग्जाम की घोषणा की, लेकिन ये कहा कि पंद्रह दिन बाद हम बताएँगे कि दिल्ली एनसीआर और हरियाणा में हम कराएँगे या नहीं कराएँगे, ये भी स्पष्ट नहीं किया। तो साफ बात यह है कि जो सीबीएसई है वो कहीं ना कहीं ये भांपने की कोशिश कर रही है कि अगर जो छात्रों के सेंटिमेंट्स हैं वो अगर कंट्रोल में रहे तो वो एग्जाम नहीं कराएगी। यानी जो तथ्य हैं उसके आधार पर सीबीएसई न चल करके जो बवाल में फंसने से बचने की कोशिश सीबीएसई ज्यादा कर रही है। पहले उनके जो चेयरमैन थी वो सामने नहीं आई, जब बवाल बढ़ा, छात्र जंतर मंतर पर आ गए, सड़कों पर आ गए, तब उनकी चेयरमैन सामने आई, पहले वो छुट्टी पे बताई जा रही थी। इस तरह से सीबीएसई पूरी चीजों को मेस कर रही है और अभी भी जो सारे फैक्ट्स हैं उनको स्वीकार नहीं गए नहीं कर रही है। जी।
धन्यवाद रविकांत हमें पूरी जानकारी देने के लिए। तो यहाँ पर आपने देखा कि क्या सीबीएसई ने इस पूरे मसले पर झूठ बोला है। हमारे संवाददाता रविकांत ने खुद ये भी कहा कि इस पूरे मसले पर सीबीएसई फंसती हुई नजर आ रही है। जब प्रोटेस्ट हुए, जब प्रोटेस्ट बहुत ज़्यादा हो गए दिल्ली में, जिस तरह से छात्रों ने दिल्ली में पूरा जाम कर दिया, उसके बाद सीबीएसई चीफ को बाहर आना पड़ा, वो अपना बयान देना पड़ा और लगातार जिस तरह से बयानों भी बदले जा रहे हैं, पहले ये कहा कि जो स्टूडेंट्स हैं उनको पेपर नहीं देना होगा, फिर ये कहा कि दिल्ली और आसपास के जो इलाके हैं उनके जो स्टूडेंट्स हैं उनको पेपर देना होगा। इस तरह से जो लगातार बयान भी बदले जा रहे हैं और जिस तरह से ये जो गिरफ्तारी हुई है वो झारखंड के चतरा से हुई है, जबकि ये कहा गया कि दिल्ली में पेपर लीक हुआ, दिल्ली के आसपास के इलाकों से पेपर लीक हुआ, तो ये एक सवाल खड़े करता है सीबीएसई पर। तो वहीं दिल्ली पुलिस और जो क्राइम ब्रांच है जिसको ये इस पूरे केस को दिया गया था, वो भी इस पूरे मामले में फेल होती हुई नजर आ रही है। व्हाट्सएप ग्रुप्स को तो देखा गया, लेकिन उसका जो एडमिन है उसको अभी तक पकड़ा नहीं जा चुका जा गया है और ये सवाल खड़े करता है सीबीएसई पर।
इस सोमवार से रात नौ बजे मैं पुण्य प्रसून वाजपेयी आ रहा हूँ ABP News पर।
ये है ABP News आपको रखे आगे।